Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS education. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ignou की एक बिग ब्रेकिंग न्यूज है। ignou के जनवरी 2023 सेशन के admission open distance learning mode program के लिए अनाउंस कर दिए गए हैं, जिसे शॉर्ट में आप ओडीएल मोड भी कह सकते हैं। तो मैं आपको वीडियो स्टार्ट करूं उससे पहले बता दूं कि ignou में ओडीएल एंड ऑनलाइन दो मोड है, तो दोनों में क्या डिफरेंस है उस वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, वहां से आप देख सकते हैं। तो अभी हम बात करने वाले हैं कि ignou के एडमिशन जो जनवरी 2023 सेशन के अनाउंस किए गए हैं, इसके लिए क्या आपकी Course List है, किस किस कोर्सेज के एडमिशन अनाउंस हुए हैं, क्या फीस रहेगी, क्या एलिजिबिलिटी कंडीशंस है और क्या आपको इसके लिए डॉक्यूमेंट्स चाहिए। इसके अलावा आप अपने मोबाइल से कैसे अपना एडमिशन प्रोसेस कर सकते हैं। तो वीडियो में स्टार्ट करूं उससे पहले बता दूं कि अभी जब अनाउंसमेंट हुआ है तो 31 जनवरी 2023 एडमिशन के लिए लास्ट डेट ignou के द्वारा निर्धारित की गई है, जिसे बाद में एक्सटेंड भी किया जा सकता है। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि ignou के कौन-कौन से कोर्सेज ऑफर किए ऑफर किए गए हैं। ये एक्सेस करने के लिए आपको ignou के ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। यहाँ पे W W W dot ignou dot A C dot in type करना है। टाइप करते ही ये लिंक ओपन होगा। यहाँ पे आपको रजिस्टर ऑनलाइन जो ऑप्शन दिखेगा इस पर क्लिक करना होगा। रजिस्टर ऑनलाइन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे फिर फ्रेश एडमिशन पे आपको क्लिक करना है। फ्रेश एडमिशन जो दिख रहा है यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो समर्थ पोर्टल ओपन हो जाता है। यहाँ पे जो प्रोग्राम इंफॉर्मेशन लिखा हुआ दिख रहा है आपको, पोर्ट्रेट मोड में भी दिखेगा, डेस्कटॉप व्यू कर सकते हैं अगर दिक्कत होती है तो थ्री डॉट पे यहाँ आएंगे और यहाँ पे डेस्कटॉप व्यू क्लिक करेंगे तो डेस्कटॉप व्यू भी आपका हो जाएगा, तो आप इजीली सेम फॉर्मेट एक्सेस कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको आना है प्रोग्राम इंफॉर्मेशन में, आपको जो कोर्स में एडमिशन लेना है वो यहाँ प्रोग्राम इंफॉर्मेशन में आप देख सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अवेलेबल प्रोग्राम्स लिखा आ गया। तो फॉर एग्जांपल अगर आपको जिस भी कोर्स में एडमिशन लेना है, आपको बैचलर डिग्री में लेना है तो बी एस सी एच लिख दीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए कि सारे बैचलर डिग्री कोर्सेज आ जाएंगे, या फिर आप बी ए भी लिख सकते हैं। अकॉर्डिंगली जिस भी कोर्स में आपको एडमिशन लेना है उसी कोर्स को आप यहाँ पे रीड मोर पे क्लिक करेंगे। रीड मोर पे, तो रीड मोर पे क्लिक करते ही उस कोर्स की पूरी इंफॉर्मेशन, एलिजिबिलिटी कंडीशन, किस मीडियम में ऑफर है, क्या क्या उसमें सब्जेक्ट ऑफर किए गए हैं, एलिजिबिलिटी क्या है, फीस स्ट्रक्चर क्या रहेगा। तो यहाँ पे आप बीए की फीस देख सकते हैं, चार हज़ार रुपये पर ईयर है, तीन साल की बारह हज़ार है। तो आपके सामने पूरे डिटेल्स अवेलेबल है और प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर कौन है, कोर्सेज कौन से ऑफर है और किस किस स्टडी सेंटर में प्रोग्राम ऑफर किया जाता है, वो सब इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पूरी डिस्प्ले हो जाती है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। अब आपकी जो भी प्रोग्राम आपको व्यू करना है सेम वे उसकी एलिजिबिलिटी, उसके क्या सब्जेक्ट उसमें है, कितनी फीस लगेगी, पूरा इस तरह से आप व्यू कर लेंगे। मैंने आपको बता दिया है। अब हम आते हैं अगले स्टेप पे कि डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए और कैसे आपको एडमिशन करना है। तो एडमिशन कैसे करते हैं मोबाइल से, वो वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ। प्रीवियस सेशन का बिल्कुल सेम प्रोसीजर है, डिट्टो सेम वे आपको अपने मोबाइल से जैसे इस वीडियो में बताया है सेम उसी तरह स्टेप से प्रोसीड करेंगे, आपका एडमिशन इजीली आप अपने मोबाइल से कर पाएंगे। उसके बाद बात आती है एडमिशन आपका मोबाइल से पूरा प्रोसीड कर लेंगे। डॉक्यूमेंट्स कौन से चाहिए, तो फॉर एग्जांपल अगर आपको बैचलर डिग्री प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो बैचलर डिग्री प्रोग्राम में एडमिशन लेने के लिए आपके पास ट्वेल्थ, टेंथ, अगर आपकी कैटेगरी है तो कैटेगरी। और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और बता दूं कि S C S T students के लिए इग्नू ने फीस एग्जेम्पशन कल ही अनाउंस किया है बैचलर डिग्री प्रोग्राम जैसे कि B A G, B S C G और बी कॉम जी कोर्स के लिए। उसकी अलग से वीडियो जल्दी ही अपडेट करूंगा। वो बिना फीस एडमिशन कर सकते हैं अगर वो कुछ शर्त फॉलो करते हैं तो। तो आज की वीडियो में यही अपडेट है। एडमिशन किस लिंक से करना है, कैसे एडमिशन करना है, इन सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। जो भी हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें।